हेलो एवरिवन ये वीडियो आज उन उन बच्चों के लिए है जिनकों यह नहीं पता के इन पस्टो यानिके बारी के बात करना है उन बच्चों को अपना गोली निए पता अभी तक जो छोटी क्लास जो इस ड्वेंट सोगरा रहते हैं जो विद्यारती रहते हैं उनको तो यह है कि मुझे पहांचोई करने ही छटी क्लास 6th 7th 8th 9th 10th 11th फिर 12th फिर 12th फिर 12th फिर 12th फिर 12th फिर 12th के रहा है सब्सक्राइब प्रावलम आज के दिट में ही है मैक्समिमम बच्चों का यही है आज के डिट में प्रावलम तो भाई पहले तो ऐसा है कि जैसे आप 10th से 11th क्लास में जाओ सबसे पहले आप अपना गोल सेट करो सबसे पहले आप लोग अपना गोल सेट करो कि मेरा गोल क्या है मुझे करना है क्या है एक साथ दो साल बचा मेरे पार इन दो सालों में मुझे करना है क्या है और जो भी आप करो उसके लिए कितनी मेहनत करनी पड़ेगी आपको कितनी मेहनत पर एक देखो आप कि अगर बहुत सारे बच्चे जैसे मैंने देखा है कि मैंने कल अपने क्लासें अपने काफी बच्चों से डिसकस क्या क्या करना चाह रहे हो सर मुझे पर दिवार NDA करना है कुछ बच्चों ने का सब मुझे JA का पेपर क्लियर करना है सर किसी ने का कि सब मेरे को 10 प्लेश टूर, SSC वगरा का एक्जाम क्लियर करना है बहुत बहुत चाहा है, करो और उसके लिए आपको गोल, आपको 11 क्लास से सोची चलना परेगा अपने सेनियर से टिप्स लो, जिस कोचिन में आप पर दो, वहाँ आप टिप्स लो स्कूल के टीचर से टिप्स लो, आप ए घर ने कोई सेनियर होगा, उनसे टिप्स लो कुछ बच्चे बहुते हैं, सर मुझे सर NDA करना है ठीक है, NDA करना है, बहुत बादरीम तक भी सोचो, कि अगर आप टो NDA करना है तो उसको क्लियर करने के लाँ आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी जिन बच्चों ने क्लियर करा है, क्रेक करा है, ये एक्जाम सोगे रहा आप बहुत अच्छे मुकाम पर हैं तो इन बच्चों से आके मिलो आप एक्जाम तो फाइट कर लिया है तो उस एक्जाम के पीछे की मेहनत वो किसने देखी है, वो उस बच्चे ने देखी है तो उसे बात करो, कि आपने कितनी मेहनत करी उस एक्जाम के लिए कोई भी competition आप फाइट कर सकते हो कोई भी competition 10 प्लस 2 बेस पर आपको भी competition फाइट कर सकते हो आपको यह है कि starting आपको यानि कि starting बोलूँगा मैं 11 वो career के लिए मैं बोलूँगा जो सुरुवाद वो 11th क्लास से बोलूँगा सोचो आप, 11 से सोचने स्टार्ट करो सोचता है बच्चे की 12 हो जाएगे उसके बाद सोचिंगे parents सोच रहे है अरे आप लोग सोचो नहीं आए concentration 0 आज के लिए लिए hard working nothing 0 ऐसे में आप कैसे कुछ करो दो ऐसे में तो बेटे कुछ नहीं होने वाला आप लोगों से मैं सरे यही करोंगा यही request करोंगा यार मैं आपको यही message देंगा कि भाई कुछ भी करो कुछ भी तो focus करो जोचीश करना चाह दो उसके फोकस करो ऐसे हवा में बात्मे करने से कुछ नहीं होगा हवा में बात करने से कुछ नहीं होगा जो चीप आपको अचीब करने उसके लिए महनत करो, जी जान से महनत करो यार, जी जान से महनत करो इस चीज़ के लिए, दिन रात एक कर दो, एक टाम ऐसा आएगा, जो चीप चाह रही हो वो तुमे मिलेगा, हुआ किसी भी फि Обीफ में उत्रों जिस फिल्ड में उत्रों वेगा उस फिल्ड में अपना वहां हंडर्ट प्रसेंट तो तब जाकी कुछ आप यह मिलेगा इसाब сказать यह उन्देवें जेतनी मेंद्ज सकतेों करोव और आ जितने कम टाइम में जितना जादा अक्यूब ज हातुग कर सकते पर किन संधिक में मौट्व ओ जितना अच्छा है कि एक कम थी को मैं आप जितना भाटरी आतले करो इतना अच्छा है और स्था आपको पहले से ही तarta रहना पड़ाया है इन चुजां कर लिए कि आज हो आज की पहले से देट ह On." यही मैसेज दोंगा कि आप लोग थोड़ा सा अपने बच्चे को ले के थोड़ा सा बहुत ज़ादा नहीं बोड़ो हूँगा थोड़ा सा डिसकस करें आप अपने बच्चों से उंक के साथ बैठें हां बाते हैं करें मेरा बच्चा कहां जा रहा है आज के टाइम पर पर लगता है कि मेरा बच्चा कूचिन जा रहा है बस किसी इंसिटूट वगरे में जा रहा है आप देखो मेरा बच्चा कहां जा रहा है क्या कर रहा है किस से मिल रहा है कौन उसका फ्रेंड सरकल है उससे आके आप देखो तेर दो तीन गहिंटे जाने से कुछ नहीं हो याला तो अगर में आप उन्पे प्रक्टिस करो उन्पे मेहनत करो उन्य बच्चों पर आज के टाइम में बच्चों का कंसर्प्टी नहीं के लिए एक छोटी सी कहानी बताता हूं मैं आपको महा भारत सुम्हें होगा आपने महा भारत में क्या था अर्जुन लड़ने से पहले बिकुछ कंफ्यूज रहता है अब क्रिष्णु जी उनको पता है भाई अगर यह पूरे ज्यान बारते हैं कि भाई यह है ज्यान अब बता लड़ेगा कि नहीं लड़ेगा उसके पूरे डाउट्स क्लियर पूरे कंसर्प्ट क्लियर करते हैं पूरे डाउट्स क्लियर जहां उसके डाउट्स क्लियर उसके बार लेड़ना स्टार्ट करते हैं अगर उसके कं जीद गये, पांड़ और हार गये, उसको concept clear थे हैं, उसको पता था मेरा target क्या है, मेरा लक्ष क्या है, मेरा goal क्या है, जब उसको पता था कि मेरा goal क्या है, उसके बाद वो लड़ा, लड़ा तो बहुत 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 और आप लोगों को तो मैं सारे स्ट्रेंट, जितने पे इंडिया के सारे स्ट्रेंट, उनको मैं एक मैसस दोंगा, कि दो चीज़ों पर वर्क करो, एक hard working पर, एक concentration पर, इन दोनों पर वर्क करो, hard working और concentration, इन पर आप वर्क करो, उसके अलावाब आप जो चाहोगे यार, सब हो जो अभी मैनद करेगा, उसके life आगे सेट है, और जिसको अभी ऐसा लगेगा, कि यार कि नहीं, अभी life मस्ती की life है, तो वो अपना भई, मैनद कर लेगा, उसको गड़ूं की तरह आगे देखना पड़ेगा, जिसमें अभी मैनद करी, उसके future, more battery, बहुँ अच्छा, कैसी मैनद कर रहो, कैसी मैनद कर रहो, और बढ़ी लग है, किसमत यह बार काम आएगे, दो बार काम आएगे, भई, हर बार नहीं है, आप यो, यह वाख कुशिष करो यार आप लोग जितना अपना 100% दो आप लोग आप जितना हो सकते अपना 100% दो किसी भी फेल्ड में हो कहीं भी हो अपना 100% दो आप लोग यह ताम ऐसा आएगा आप बहुत बढ़ी आप बहुत आगे अच्छा करो किसी भीट कर रहे हो अपना प्रियुक्त आप जो है अपना अब आप 11 को लेकि को करको शुरूंज्व की मेरे 11 क्लास मेरे स्टार्टिंग अब मेरे करया स्टार्ट होई वहां सोचो दो साल में 11 करो बैथरीन ठरीक्शाप में 11 करो करो जहां हो जिस इनस्टीट जस कऊचिय में जहाँ जिबर भी हो, दो साल बातरूम पर हो, दो साल बाद आपका किसे कोचिंग में जाने का जरुद मिहीं पड़ेगी आप लोग को, किसी भी कोचिंग में आप लोग को जाने का जरुद मिहीं पड़ेगी यदर रखेह 26 ऐसे थेंक यूब आपके अगर आप तक मेरा इन्स पहुंच आए तो प्लीस फर्पा फॉलो करें तो रखा फॉलो समझें गए अब आपके जो भी जहां भी जो टिच्रस समझा रहे हैं उनकी सुने थौरा उनको फॉलो करें थौरा आपने पैरिंटिस की सुने और यही टाने बेटा कुछ करना है था अभी नहीं तो कभी नहीं ओके